Microsoft excel learning के इस वीडियो लेक्चर में आज हम सीखेंगे डेटा टैब के अंदर दिए गए डेटा टूल्स का यूज और data टूल्स में हम सीखेंगे text to columns टूल्स का यूज और साथ में remove duplicates टूल्स का यूज और इसे हम क्यों यूज करते हैं और कैसे यूज करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं text to column. Text to column की मदद से हम सिंगल किसी कॉलम में दिए गए टेक्स्ट को अलग अलग कॉलम्स में स्प्लिट करते हैं। इसे करने के लिए आपको उन सेल्स को सिलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद आप text to column tool का यूज करोगे। ये टूल तीन स्टेप्स में कंप्लीट होता है। फर्स्ट स्टेप में आप चूज करोगे कि आपका डेटा टाइप क्या है, क्या वो एक डिलिमिटेड कैरेक्टर्स के साथ है या फिर आपका डेटा टाइप फिक्स्ड विद है। डिलिमिटेड कैरेक्टर का मतलब ये हुआ कि आपके टेक्स्ट में कोई एक ऐसा कैरेक्टर है जो आपका एक स्प्लिटिंग पॉइंट बनेगा। जैसे कि मेरा सत्येंद्र कुमार एक नाम है, यहाँ पे सत्येंद्र और कुमार को स्पेस जो कैरेक्टर है वो अलग करता है। तो अगर आपके टेक्स्ट में ऐसा कोई भी स्पेस, हाइफन, कॉमा, कोई भी एक स्पेशल कैरेक्टर है तो आप डिलिमिटेड टूल का यूज करोगे। और अगर आपके टेक्स्ट में कोई ऐसा कैरेक्टर नहीं है तो उस केस में आप फिक्स्ड विद यूज करोगे। जैसा कि मेरे पास यहाँ पे कुछ पार्टी के जीएसटीएन नंबर है और मुझे इनको कुछ स्टेट कोड, पैन नंबर और लास्ट थ्री डिजिट्स में स्प्लिट करना है। यानी कि पहले दो डिजिट्स मुझे इस सेल में चाहिए और फिर मुझे नेक्स्ट टेन डिजिट जो कि पैन नंबर होता है वो इन सेल में चाहिए, तब मैं फिक्स्ड विद का यूज करूँगा। अभी हमारे पास चूंकि हमारे नेम में एक स्पेशल कैरेक्टर, एक स्पेस है, तो हम चुनाव करते हैं डिलिमिटेड कैरेक्टर वाला। यहाँ से हम करेंगे नेक्स्ट। नेक्स्ट के बाद आपको सेकेंड स्टेप्स में अपना वो डिलिमिटेड कैरेक्टर बताना होता है जिसके जिसका यूज करके आपके टेक्स्ट को अलग-अलग कॉलम में स्प्लिट किया जाएगा। तो हमारे केस में चूंकि एक स्पेस है तो हमने स्पेस को सिलेक्ट किया। उसके बाद आप जैसे ही सिलेक्ट करोगे यहाँ पे आपके पास डेटा प्रीव्यू हो जाएगा कि आपका टेक्स्ट कैसे स्प्लिट होगा। इसके बाद आप करेंगे नेक्स्ट। नेक्स्ट करने के बाद आपको ये चुनना होता है कि आपका जो कॉलम डेटा फॉर्मेट है, जिस कॉलम में आपका टेक्स्ट जा रहा है वो कौन से डेटा फॉर्मेट में रहेगा। यहाँ पे आप चूंकि हम टेक्स्ट को कर रहे हैं तो हम टेक्स्ट का चुनाव करते हैं। इसके बाद आपको आपको बताना है डेस्टिनेशन सेल, वो सेल जहाँ से आपका टेक्स्ट स्प्लिट होना शुरू होगा और जहाँ पे प्रेजेंट होगा। यहाँ पे मेरा अभी करंट सेल बी थ्री है क्योंकि मेरा ये डेटा बी थ्री से स्टार्ट हो रहा है। अगर इस पॉइंट पे आप फिनिश करते हो तो आपका ये ओरिजिनल डेटा डिलीट हो जाएगा और यहाँ पे आपके फर्स्ट जो ये सत्येंद्र हैं वो यहाँ पे आ जाएंगे।
अगर आपको ओरिजिनल डेटा चाहिए तो आप अपने डेस्टिनेशन सेल्स को चेंज करके अपना फर्स्ट सेल कॉलम का डिसाइड करोगे जो आपको जहाँ से डेटा आपको चाहिए। तो हमने यहाँ पे सेलेक्ट किया C three. C three select करने के बाद हम इसे फिनिश करते हैं। जैसे ही हम इसको फिनिश करेंगे और उसके बाद ओके करेंगे, हमारा डेटा स्प्लिट होके अलग अलग कॉलम में आ जाएगा। इन नेम्स में हमारे पास स्पेशल कैरेक्टर एक हाइफन है, तो इसे करने के लिए हम अगेन सेल्स को सिलेक्ट करते हैं, text to column का चुनाव करते हैं, डिलिमिटेड कैरेक्टर्स का यूज करेंगे। नेक्स्ट कॉलम में जाके हम यहाँ पे स्पेस को अनचेक करेंगे और अदर के ऑप्शंस में अपने डिलिमिटेड कैरेक्टर को बताएंगे कि डिलिमिटेड कैरेक्टर मेरा एक हाइफन है, और फिर इसे नेक्स्ट करके टेक्स्ट को चूज करेंगे। डेस्टिनेशन सेल्स में हम एच थ्री को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे जैसे हम फिनिश करेंगे और ओके करेंगे मेरा टेक्स्ट स्प्लिट हो जाएगा। तो यहाँ तो हमने देखा कि हम डिलिमिटेड कैरेक्टर्स के बेस पे कैसे हम अपने टेक्स्ट को अलग करते हैं। अब हमारे पास ये जी एस टी एन नंबर है, इस जी एस टी एन नंबर्स में हमें इनको अलग करना है। पहले टू डिजिट्स मुझे स्टेट्स कोड यानी कि इस कॉलम में डालनी चाहिए, उसके बाद के जो नेक्स्ट टेन डिजिट्स हैं वो मुझे इस कॉलम में चाहिए, और उसके बाद जो लास्ट थ्री डिजिट बचता है वो मुझे इस कॉलम में चाहिए। तो उसको करने के लिए आप अपने टेक्स्ट को सिलेक्ट करते हो, उसके बाद आप जाएंगे text to column में और यहाँ चुनाव करेंगे फिक्स्ड विद का। फिक्स्ड विद में आपको करने के बाद आप नेक्स्ट का चुनाव करेंगे। उसके बाद आपका ये डेटा प्रीव्यू होगा। यहाँ पे आपके डेटा की स्केलिंग है कि इसमें जो भी कैरेक्टर्स हैं वो दिए गए हैं। यहाँ पे आपको जहाँ भी स्प्लिट पॉइंट क्रिएट करना है उस स्प्लिट पॉइंट पे अपना माउस ले जाके आप लेफ्ट क्लिक करोगे। लेफ्ट क्लिक करते ही आपका एक एरो क्रिएट हो जाएगा। उसके बाद आपको जो सेकंड स्प्लिटिंग पॉइंट क्रिएट करनी है वहाँ पे आप रख के अपना अगेन लेफ्ट क्लिक करोगे, ठीक है। उसके बाद आपको अगर थर्ड स्टेप में करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मेरा डेटा यहाँ पे ख़त्म हो रहा है। तो अब इसके बाद हम यहाँ नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद मुझे वही अगेन फॉर्मेट बताना है कि मेरा कॉलम डेटा फॉर्मेट क्या होगा। उसके बाद मैं डेस्टिनेशन सेल यानी कि सी ट्वेंटी वन को सिलेक्ट करते हैं और उसके बाद हम फिनिश का बटन जैसे ही प्रेस करते हैं और फिर ओके करते हैं, मेरा ये टेक्स्ट अलग हो जाता है। जीरो सेवन अलग हो गया, ये पैन नंबर मेरा अलग हो गए और लास्ट थ्री डिजिट्स अलग हो गए। तो इस टूल्स के थ्रू मैं किसी भी जी एस टी I number से अपना पैन नंबर जान सकता हूँ कि वो कौन सा पैन नंबर इस जी एस टी I number में यूज हुआ है। अब हम नेक्स्ट देखते हैं remove duplicates tool को। remove duplicates tool की मदद से हम क्या करते हैं, हमारे डेटा में जितने भी duplicates value होती हैं उन duplicates value को डिलीट करके unique value जो होगी वो मेरी प्रेजेंट हो जाएगी। यहाँ पे मेरे इस डेटा में कई सारी duplicates value हैं, यानी कि जो प्रोडक्ट्स नेम है वो कई बार आ रहे हैं। अब मुझे अगर इसे यूनिक चाहिए, वो unique value चाहिए जो मेरे प्रोडक्ट हैं एक्चुअली, तो मुझे इन डेटा को सिलेक्ट करना है।
सेलेक्ट करने के बाद आप remove duplicates tool को ओपन करेंगे। Remove duplicates tool में आपको वो कॉलम सेलेक्ट करना है जहाँ पे मेरे पास ऑलरेडी एक ही कॉलम ने सेलेक्ट किया था, तो मेरे पास वो कॉलम आ रहा है और यहाँ से हम इसे करेंगे ओके। जैसे ही ओके करेंगे मेरे पास एक मैसेज आएगा कि 21 duplicates value found and removed, 13 unique value remains. ठीक है, यानी कि इस डेटा में से 21 duplicates value थे वो डिलीट कर दिए गए हैं और 13 वैल्यू आपकी जो यूनिक थी वो अब रह गई है। तो इस तरह से हम अपने duplicates value को रिमूव करके unique value को जान सकते हैं। अब अगर हमने यहाँ पे अपना ये जो डेटा है इन डेटा से को सिलेक्ट किया, सिलेक्ट करने के बाद हम अगर remove duplicates में जाएँ तो यहाँ पे मेरे पास तीन कॉलम की इंफॉर्मेशन आ रही है और यहाँ पे साथ पे मेरे पास जो नाम है वो लिख के आ रहा है, क्योंकि यहाँ पे मेरे पास माई डेटा हैज हेडर्स का ऑप्शन है और मैंने इसे चेक किया है। अगर मैं माई डेटा हैज हेडर का ऑप्शन अनचेक करता हूँ तो मेरे पास यहाँ पे कॉलम्स की इंफॉर्मेशन आ रही है। अब आपको जिस कॉलम्स का remove duplicates करना है आप सिर्फ उसी कॉलम का चुनाव करोगे। कॉलम नंबर सी का हमने चुनाव किया और यहाँ पे हम जैसे ही ओके प्रेस करते हैं हम देखते हैं कि जो हमारी unique value थी वही सिर्फ रह जाती है और जो duplicates value है वो रिमूव हो जाते हैं। तो इस तरह से आप रिमूव टूल्स का, remove duplicate tool का use करके आप अपने डेटा से duplicates value डिलीट करेंगे और सिर्फ unique value आपको मिल जाएगी। तो आशा है आप इस वीडियो में text to column का use और remove duplicates tool का use करना सीख गए होंगे।